हिमाचल में दहशत पैदा करने वाला गुड़िया कांड एक बार फिर सुर्खियों में है। कांग्रेस पार्टी की प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह के दिए गए बयानों पर BJP एक बार फिर मुखर हो गई है। BJP महिला मोर्चा की प्रदेश प्रवक्ता नीलम सरैक ने इस बयान को संवेदनहीन बताया और बिना शर्त जनता और गुड़िया के माता-पिता से माफी मांगने की बात कही है। इस विषय पर नीलम सरैक ने ANB NEWS से खास बातचीत की।
सत्रह में हुआ गुड़िया कांड आज भी लोगों के दिलो दिमाग में दहशत पैदा करता है। उस वक्त की तत्कालीन कांग्रेस सरकार इस कांड के कारण काफ़ी सवालों के घेरे में भी आई थी। इस जो कांड की जो जांच है वो सीबीआई को भी सौंपी गई थी, लेकिन बावजूद उसके लोग इस कांड की जो ये मामला हुआ था, इसकी जो जांच थी उससे संतुष्ट नहीं थे। एक बार फिर इलेक्शन आने वाले हैं, विधानसभा चुनाव नज़दीक है और उस यही गुड़िया कांड जो 2017 में सरकार बदलने का एक बड़ा कारण बना था, एक बार फिर राजनीति के केंद्र बिंदु में आता लग रहा है। पिछले कल ही जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष है उन्होंने एक बयान दिया इस कांड को लेकर और जो उनका ये बयान है वो काफ़ी गर्मा गया है। इस पर जो है प्रदेश की जो भाजपा महिला मोर्चा की जो प्रवक्ता हैं वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बात करने के लिए। नीलम जी, सबसे पहले आप बताइए कि ये जो कांड हुआ था इस, इसके इसके बारे में आप क्या बताएंगे?
देखिए, अभी जो पिछले कल हिमाचल प्रदेश कांग्रेस की अध्यक्षा श्रीमती प्रतिभा सिंह जी का जो बयान आया है, नारी संवेदनहीनता वाला बयान, अत्यंत आपत्तिजनक बयान है, जिसकी हम जितनी निंदा करें उतनी कम है। कड़े शब्दों में हम एक तरह से कहा जाए तो उसकी निंदा कर, करते हैं। एक महिला होते हुए आप एक बेटी और एक नारी के लिए ऐसी सोच रखती है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। एक जिला शिमला में कोटखाई क्षेत्र में एक बच्ची थी, स्कूल में पढ़ने वाली बच्ची है, उसके साथ एक जघन्य अपराध हुआ था। तो उस टाइम की जो तत्कालीन वीरभद्र सिंह जी की जो सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, उन्होंने इस पूरे मामले में लीपापोती करने की पूरी कोशिश की थी, इस केस को दबाने में पूरी कोशिश की और साक्ष्य को मिटाने में भी, नष्ट करने में उन्होंने पूरी कोशिश की थी। उस समय हम सब ने, स्थानीय जनता, एनजीओ, जितने लोग थे, सब ने मिलकर न्याय के लिए सड़कों पे उतरे थे, जिसके चलते जो तत्कालीन कांग्रेस की सरकार थी उनका पुलिस प्रशासन फेलियर रहा था, गलत लोगों को अंदर डाल दिया गया था। उसके बाद सीबीआई की जांच के जो आदेश हुए थे वो किए गए थे। तो उसके बाद कुछ दिनों के बाद जो इस गुड़िया कांड का एकमात्र जो चश्मदीद गवाह सूरज नाम का जो एक नेपाली था, उसकी भी अठारह जुलाई को 2017 में कस्टोडियल डेथ हो जाती है। तो उसी जो पुलिस थाना की जो वारदात हुई थी, जो मैडम प्रतिभा सिंह जी बार बार अपने बयान में बोली थी कि थाना जला दिया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, तो वो थाना उस लिए जला था कि जो रात को चुपचाप वहाँ पे जो एक कस्टोडियल डेथ हुई थी उसके विरोध में स्थानीय जनता ने विरोध प्रदर्शन किया था और एक वारदात थी जिसको जो वो वारदात हो गई थी। और उसी उसके चलते हम आज तक केस भुगत रहे हैं। स्पेशली मैं, हमारे ऊपर इतने चार्जेस लगे हैं, चोरी, डकैती, आगजनी, सारे हाँ हम लोग 48 लोग जो है जो इसमें नामजद किए गए हैं, उसमें जो प्रमुखता से आ, मुझे उसमें किया गया है। आज भी हम बेल पे हैं और ये सब भुगत रहे हैं। तो मेरा जो आदरणीय प्रतिभा सिंह जी, जो हमारी सांसद भी है मंडी संसदीय क्षेत्र से और कांग्रेस पार्टी की अध्यक्षा भी है और सबसे बड़ी बात एक महिला भी है, और एक महिला होते हुए आप एक बेटी के लिए इस तरह की सोच रखती है, ये आपकी रजवाड़ा शाही वाली जो मानसिकता है उसको दर्शाता है। जो कांग्रेस पार्टी नारी सशक्तिकरण और नारी उत्थान की बड़ी बड़ी बातें करते हैं ये लोग, तो ये नारी के प्रति कितना आदर और सम्मान रखते हैं, ये भी इनकी जो सोच है इसको बताता है कि नारी के प्रति ये कितनी संवेदना रखते हैं, कितनी। और, और मैं प्रतिभा सिंह जी से मैं चाहती हूँ कि जो आपने ये बयान दिया है गुड़िया कांड, जो एक जघन्य अपराध था, जो समूचे प्रदेश पूरी देवभूमि को जिसने शर्मसार किया था, आप इसको एक छोटी सी घटना बता दी है मैडम, आपको ये छोटी सी घटना लगती है, लेकिन हमारे क्षेत्र की बेटी के साथ एक जघन्य अपराध हुआ था, तो पूरे क्षेत्र की जनता और पूरा जो प्रदेश है वो उस बेटी के साथ उस टाइम खड़ा था। तो आपने जो ये बयान दिया है, आप जनता से और उस बदनसीब बच्ची के माता-पिता से तुरंत माफ़ी मांगे और जो मतलब आपने जो बयान दिया उसकी हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं।
नीलम जी, आपको लगता है कि राजनीति के केंद्र में जिस तरह जो महिला सशक्तिकरण की हम लगातार बातें करते हैं, भाजपा भी इसके इसके उसको केंद्र में रखती है कि महिलाओं को हम सशक्त कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद महिलाओं को लेकर इतनी संवेदनहीनता लगातार हर बयानबाजी में महिलाओं को अब खींचा जा रहा है। जो इस बार के अगर इस बार की हम स्पेशली बात करें तो लगातार चाहे नेता प्रतिपक्ष की बात ले लें, चाहे प्रतिभा सिंह की बात ले लें या कोई और बयान भी देखें, तो महिलाओं को जो इस तरह से टारगेट किया जा रहा है उसको आप किस तरह से?
ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। जैसे अभी हाल ही में नेता प्रतिपक्ष श्री मुकेश अग्निहोत्री जी ने जो माननीय मुख्यमंत्री के उसमें जो बयान दिया, उनकी भी हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। राजनीति अपनी जगह है, इससे पहले भी राजनीति होती रहती थी, एक दूसरे के प्रति बयानबाजी होती थी, लेकिन इस तरह की छोटी सोच रखना और महिलाओं को घसीटना, मतलब ईजिली जो महिलाओं को टारगेट करते हैं, इसका हम कड़े शब्दों में विरोध करते हैं और इसके ऊपर संज्ञान लेना चाहिए कि जो इस तरह की जो ये मानसिकता है, पुरुष मानसिकता हम इसको कह सकते हैं, तो उसकी भी हम कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। और विशेष तौर पर जो मुकेश अग्निहोत्री ने अभी हाल ही में माननीय मुख्यमंत्री के संदर्भ में जो बयान दिया है, उसके लिए हम समस्त मतलब महिला हम उसका विरोध करते हैं और कड़े शब्दों में निंदा करते हैं। और रही बात महिला सशक्तिकरण की, तो मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ कि वो भारतीय जनता पार्टी ही है जिसने महिला सशक्तिकरण के लिए बहुत काम किया है। आप मुझे कांग्रेस पार्टी का एक भी ऐसा एजेंडा बताइए, एक भी ऐसा काम बताइए जो उन्होंने महिलाओं के लिए किया हो, नारी उत्थान के लिए किया हो या नारी सशक्तिकरण के लिए किया हो। जहाँ तक हमें जान पड़ती है, जहाँ तक हमें ज्ञात है, तो जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आदरणीय धूमल जी के नेतृत्व में हिमाचल प्रदेश में काम करी थी, जो 50% आरक्षण स्थानीय निकाय और पंचायती राज संस्थाओं में दिया था, माननीय धूमल जी की BJP की सरकार ने दिया था। उसके अलावा करवा चौथ, भैया दूज, रक्षाबंधन की जो छुट्टियां थी वो भी उन्होंने ही दी थी। एक नारी सशक्तिकरण के लिए एक जो पहल की थी। उसके अलावा अगर आप अभी आप देखेंगे कि संगठन में हर मेन पद पे जो है भारतीय जनता पार्टी में महिलाओं को विशेष तरजीह दी जाती है। और अभी आप हाल ही में उपचुनाव में देखेंगे तो महिलाओं को टिकट दिया गया, जिसमें मैं एक जीता जागता मैं सबूत हूँ। मुझे एक महिला होने के नाते मुझे ये गौरव जो पार्टी की तरफ से मिला, इसके लिए भी मैं भारतीय जनता पार्टी के और हमारे शीर्ष नेतृत्व का, माननीय मोदी जी का, अमित शाह जी का और नड्डा जी का और प्रदेश नेतृत्व का आभार व्यक्त करती हूँ। अभी आप हाल ही में देखेंगे कि भाजपा की जो राष्ट्रपति हमारी जो महामहिम जो हमारी आदरणीय मुर्मू जी को बैठाया गया है, महिला नारी उत्थान और नारी सशक्तिकरण के लिए भारतीय जनता पार्टी ने बहुत काम किया। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी, जहाँ तक मुझे लगता है कि ये कांग्रेस ये हमेशा नारी विरोधी रही है और ये बातें बड़ी बड़ी करते हैं, लेकिन मुझे मैं ये आज आपके माध्यम से मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि एक भी ऐसा काम बताएं जो उन्होंने नारी सशक्तिकरण और नारी उत्थान के लिए प्रदेश के अंदर किया है।
नीलम जी, ये जो
अभी हाल ही में जयराम ठाकुर जी की सरकार ने आप देखो आ, महिला उज्ज्वला योजना, सॉरी आप देखो ये उज्ज्वला योजना, गृहिणी सुविधा योजना, और अब सबसे बड़ा काम जो 50% जो आरक्षण महिलाओं को उसमें कटौती जो इसमें की है बसों में किराए के लिए, ये महिला सशक्तिकरण की ओर एक बहुत बड़ा कदम है। इसके अलावा बहुत सारी योजना महिलाओं के लिए, मदर टेरेसा योजना, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना है और बहुत सारी अनगिनत ऐसी योजना रही है जो महिलाओं को इंगित कर महिलाओं को मद्देनजर रखते हुए आदरणीय जयराम ठाकुर जी की सरकार ने हाल ही में जो लॉन्च की है। तो इसीलिए मैं समस्त महिलाओं की ओर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार का, माननीय मुख्यमंत्री जी का भी धन्यवाद करना चाहती हूँ।
नीलम जी, जो गुड़िया कांड था, ये इसको आपने खुद इसके आंदोलन को नेतृत्व किया था और आपको पता है एक बहुत एक बड़ा जघन्य हत्याकांड ये एक कांड था, अपराध था।
अपराध था।
तो इसमें जो जांच है वो आज भी सवालों के घेरे में, उससे कितनी संतुष्ट है आप? जो हाई कोर्ट हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया था, जो सीबीआई ने इस, इस मामले में जांच की थी, आज भी वो सवालों के घेरे में, तो कितना उससे कितना उससे आप संतुष्ट हो, मानती हैं?
देखिए, माननीय कोर्ट का जो जो वर्डिक्ट आया उसके उसमें मैं मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगी। हाँ, तो मैं इसमें मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगी। लेकिन जहाँ तक जांच का बात है, अगर गुड़िया के माता पिता चाहते हैं कि भी ओपन करें तो हम उनके साथ हैं, तो जो भी मदद होगी तो हम करेंगे।
जिस तरह आपने बताया कि भाजपा का जो जुब्बल कोटखाई में आपको उपचुनाव में टिकट मिला था, एक बड़ी हार का आपको सामना करना पड़ा था, क्या लगता है कि ये जो नेतृत्व आपने जो आंदोलन में किया था उसको लेकर कुछ था, या भाजपा में वहाँ पे महिला जो नेतृत्व है उसकी स्वीकार्यता नहीं थी?
देखिए, जब किसी आम घर की महिला को एक आम घर से जब किसी को टिकट मिलता है तो समाज उसको स्वीकारने में बहुत समय लेता है, क्योंकि जो समाज के लोग होते हैं, हम भी एक सामाजिक प्राणी उसी समाज में रहते हैं, तो उनको शायद ऐसा लगता होगा, ये मेरा अपना पर्सनल अनुभव है कि किसी का पोता, किसी का बेटा यही शायद आगे उनकी विरासत को ले जा सकता। अगर किसी आम घर के लोगों को इस तरह का नेतृत्व करने का मौका मिलता है, पता नहीं उनमें वो क्षमता होती है कि नहीं, एक आम धारणा ये बनी होती है।
लेकिन धीरे धीरे सब चीज़ें सामान्य हो जाएगी। अब महिला को आने वाले समय में बहुत कुछ मिलने वाला। भारतीय जनता पार्टी प्रतिबद्ध है और वचनबद्ध है कि महिलाओं को वो अच्छी वो तरजीह देगी आने वाले विधानसभा चुनाव में।
जी मेरे क्वेश्चन और था, भूल के रुक जाइए एक मिनट। नीलम जी, जिस तरह से आपने जो प्रदेशाध्यक्ष है कांग्रेस की उनके बयान को कंडम किया, तो अगर वो बिना शर्त माफ़ी नहीं मांगती है तो आने वाले दिनों में भाजपा महिला मोर्चा का क्या रुख रहेगा?
देखिए, भाषा, भाजपा महिला मोर्चा पूरी कोशिश करेगा कि आने वाले इसको व्यापक तौर पे मतलब एक उस पे आंदोलन करेगी। और वो जो हमारी जो प्रतिभा सिंह है, ये सांसद भी है और अध्यक्षा भी है। हम चाहेंगे कि वो अपने इस बात के लिए जो उन्होंने एक गुड़िया कांड को एक मामूली सी घटना को करार दिया है, तो वो अपनी इस बात के लिए वो माफ़ी मांगे और माफ़ी मांगना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो महिला मोर्चा आने वाले टाइम में इस, इसके लिए बड़ा आंदोलन करेंगे।
जी, धन्यवाद आपका बात करने के लिए। ये थी प्रदेश महिला मोर्चा की प्रवक्ता नीलम सरैक। इन्होंने बताया कि जो कांग्रेस की जो प्रदेशाध्यक्ष है अगर वो माफ़ी नहीं मांगती हैं तो आने वाले दिनों में भाजपा महिला मोर्चा एक बड़ा आंदोलन भी हिमाचल में कर सकती है।